अगर आपको low back pain रहता है या फिर अगर आपके डिस्क प्रोलैप्स की प्रॉब्लम है, डिस्क में बल्जिंग हो गई है, sciatica का पेन आपको रहता है या फिर आपको रीढ़ की हड्डी की कोई भी प्रॉब्लम है, किसी भी तरह का दर्द है, तो इन सभी चीज़ों के लिए आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया मसाज थेरेपी के बारे में बताने वाला हूँ, जिससे आपको इन सभी तरह के दर्दों से छुटकारा मिल सकता है और काफ़ी आसानी से मिल सकता है। ये मसाज थेरेपी जो आज मैं आपको बताने वाला हूँ ये बेस्ड है foot reflexology के ऊपर और इसके अंदर आपको अपने पैर की मसाज रोज़ाना सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए करनी है, एक ख़ास जगह पर और एक ख़ास तरीके से, और इससे आपके जो स्पाइन है उसके अंदर ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ेगा और वहाँ पर सूजन और दर्द में आपको काफ़ी आराम मिलेगा। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम डॉक्टर सलीम है और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha. सबसे पहले बात करते हैं कि foot reflexology आखिर होती क्या चीज़ है। देखिए, foot reflexology एक ट्रीटमेंट थेरेपी है जो कि सदियों से प्रैक्टिस होती आई है और foot reflexology के अकॉर्डिंगली आपके पैरों के अंदर पूरी बॉडी के हर एक ऑर्गन का स्पेसिफिक ट्रिगर पॉइंट मौजूद होता है। इन ट्रिगर पॉइंट्स को अगर आप स्टिमुलेट करेंगे तो उसका सीधा असर उस स्पेसिफिक ऑर्गन के ऊपर पड़ेगा, वहाँ का ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होगा और जो भी प्रॉब्लम उस ऑर्गन के अंदर होगी वो प्रॉब्लम ठीक होनी शुरू हो जाएगी, ऐसा foot reflexology का मानना है। इस टाइम आपकी स्क्रीन के ऊपर एक चार्ट आ रहा है और इस चार्ट के ऊपर आप देख सकते हैं कि आपके पैर के अंदर सभी मेजर ऑर्गन्स के अलग-अलग स्पेसिफिक पॉइंट्स हैं। लेकिन क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम बात कर रहे हैं स्पाइन की, तो हम फिलहाल सिर्फ और सिर्फ इस स्पाइनल पोर्शन के ऊपर ही फोकस करेंगे। तो स्पाइन का जो पोर्शन है ये दोस्तों आता है आपके पैरों के अंदरूनी हिस्से की तरफ। अगर आप अपने दोनों पैरों को आगे की तरफ रख लें तो आप देखेंगे कि आपके अंगूठे के निचले हिस्से से लेके आपकी एड़ी तक का जो हिस्सा है ये पूरा का पूरा रिप्रेजेंट करता है आपकी स्पाइन को। आपके राइट साइड का जो पैर है वो रिप्रेजेंट करता है आपके right side of the spine और लेफ्ट साइड का जो आपका पोर्शन है पैर का वो रिप्रेजेंट करता है left side of the spine. तो अगर आपकी स्पाइन में कोई भी प्रॉब्लम है तो आपको बेसिकली इसी पोर्शन के ऊपर कंसंट्रेट करना है और इसी को स्टिमुलेट करना है। अब कौन सा पोर्शन किस टाइप की स्पाइन को रिप्रेजेंट करता है ये समझ लेते हैं। जो आपके अंगूठे का निचला हिस्सा है ये रिप्रेजेंट करता है सर्वाइकल स्पाइन को। इसके नीचे का जो आधा हिस्सा है ये रिप्रेजेंट करता है आपकी थोरेसिक स्पाइन यानी आपके सीने की स्पाइन को। इसके नीचे का जो हिस्सा है ये रिप्रेजेंट करता है आपकी लोअर बैक को यानी आपकी लंबर स्पाइन को। इसके नीचे आता है आपका सैक्रम और उसके नीचे आता है कॉक्सिक्स यानी कि आपका टेल बोन। तो ये पूरा एरिया मिला के आपके बनता है स्पाइन। और इसमें अगर आपके मान लीजिए सर्वाइकल में कोई प्रॉब्लम है तो आप अपने सर्वाइकल स्पाइन वाले एरिया को स्टिमुलेट करेंगे, अगर आपके लंबर में है तो आप लंबर को स्टिमुलेट करेंगे। इसके साथ साथ अगर हम बात करें शियाटिक नर्व की, तो क्योंकि शियाटिक नर्व निकलती है आपके लंबोसैक्रल जॉइंट से, तो आपके लंबर स्पाइन जहाँ पर ख़त्म हो रही है पैर में और जहाँ से आपका सैक्रम का एरिया शुरू हो रहा है, इस एरिया के साइड में अगर आप एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर दें अपने एड़ी के जस्ट ऊपर, तो वो एरिया बेसिकली आपका कहलाएगा आपका शियाटिक नर्व एरिया। तो अगर आपको sciatica की प्रॉब्लम है तो आपको इस एरिया को स्टिमुलेट करना होगा। इस मसाज थेरेपी को करने के लिए आप सबसे पहले एक जगह आराम से बैठ जाइए और अपनी टांगों को घुटनों से मोड़कर अपने दोनों पैर अपने सामने इस तरीके से आप रख लीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको कोई पेन किलर ऑयल लेना है और उसको लेके थोड़ा सा अपने दोनों पैरों पर जो आपकी स्पाइनल एरिया है उसको ऊपर अच्छी तरीके से मसाज करना है। अगर आपके पास पेन किलर ऑयल अवेलेबल नहीं है तो आप इसकी जगह कोई दूसरा ऑयल भी ले सकते हैं, आप ऑलिव ऑयल भी ले सकते हैं, आप सरसों का तेल भी ले सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो आप वैसलीन या कोई मॉइस्चराइज़र भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे अगर आप चाहें तो बिना ऑयल के भी इस मसाज को कर सकते हैं, लेकिन ऑयल लेने से आपको थोड़ा सा रिजल्ट ज़्यादा अच्छा मिलेगा। अपने दोनों पैरों पर स्पाइनल एरिया में आप अच्छी तरीके से ऑयल को लगाइए और थोड़ा सा ऑयल आप अपने शियाटिक नर्व वाले एरिया के ऊपर भी लगा लीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको अच्छी तरीके से इस एरिया की मसाज करनी है ताकि वहाँ का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बढ़ जाए। इस मसाज को करते वक्त आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है और नोटिस करना है कि आपको पूरे स्पाइनल एरिया में अपने बीच-बीच में ऐसे पॉइंट्स मिलेंगे जहां पर आपको टेंडरनेस होगी, यानी आपको दर्द का एहसास होगा, छूने से दुखन होगी। बेसिकली यही वो ट्रिगर पॉइंट्स हैं, यही वो गांठें हैं जो कि आपको रिलीज़ करनी है, यही वो प्रॉब्लम है जो कि आपकी स्पाइन के अंदर दिक्कत पैदा कर रही है। जहां पर भी आपको ये टेंडर पॉइंट्स मिले, जहां पर भी आपको ये दर्द का एहसास हो, उस एरिया पर आपको अपने अंगूठे की मदद से या फिर अपनी मिडिल फिंगर की नकल की मदद से राउंड सर्कुलर मोशन में अच्छी तरीके से प्रेशर डालना है। करीब 30 सेकंड तक आपको राउंड राउंड इस तरीके से अपने उस ट्रिगर पॉइंट के ऊपर प्रेशर डालना है और उसके बाद मसाज को कंटिन्यू करना है। रोज़ाना रात को सोते समय आपको करीब 2 से 5 मिनट के लिए अपने दोनों पैरों पर इसी तरीके से मसाज करना है और जहाँ-जहाँ भी आपके टेंडर पॉइंट्स हैं उनको आपको रिलीज़ करना है। अगर आप इस तरीके से रेगुलरली मसाज करते हैं तो सिर्फ 1 से 1.5 महीने के अंदर ही आपकी जो स्पाइन की प्रॉब्लम्स हैं, चाहे वो आपको शियाटिक की प्रॉब्लम हो, चाहे वो आपको डिस्क बल्जिंग की प्रॉब्लम हो, चाहे आपके स्पाइनल स्पॉन्डोलाइटिस हो, या फिर अगर आपको कोई और भी प्रॉब्लम है, लोअर Back Pain की दिक्कत है या कोई भी इस तरह की प्रॉब्लम है, तो इन सभी चीज़ों में आपको काफ़ी अमेजिंग रिजल्ट्स मिल सकते हैं। अब सवाल आता है कि क्या foot reflexology काम करती है? क्या ये वाकई में एक इफेक्टिव ट्रीटमेंट है इस तरह की प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए? दोस्तों, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि foot reflexology को नहीं मानते हैं और कहते हैं कि इसका कोई भी फ़ायदा आपको नहीं मिलता है। लेकिन अगर प्रैक्टिकली देखा जाए तो हज़ारों साल से foot reflexology को लोग इस्तेमाल करते आए हैं और बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जिनको इससे बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स भी मिले हैं।
लेकिन अगर हम साइंस की माने, अगर स्टडीज़ की माने तो अभी तक भी foot reflexology के ऊपर कोई भी कॉन्क्रीट सॉलिड स्टडी नहीं हुई है, कोई भी ऐसा प्रूफ अभी तक अवेलेबल नहीं है जो ये बात हमें बता सके, हमें इस बात का यकीन दिला सके कि इसको करने से आपको फ़ायदा मिल जाएगा। लेकिन स्टिल लोग इसको इस्तेमाल करते हैं और बहुत सारे लोगों को इससे फ़ायदा होता भी है। और मेरा मानना यह है कि इसको अगर आप ट्राई करना चाहते हैं तो एक बार ज़रूर करें और एज ए कॉम्प्लीमेंट्री ट्रीटमेंट करें, यानी जो भी ट्रीटमेंट आपका अगर चल रहा है स्पाइन के लिए, उस ट्रीटमेंट के साथ ही आप एक बार इसको ट्राई करके ज़रूर देखें, क्योंकि इसका ना तो ऐसा कोई साइड इफेक्ट है, ना कोई नुकसान है, ना कोई इसमें आपका पैसा खर्च होता है और ना ही इसके लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत है। दोस्तों, foot reflexology को एक बार आप ट्राई ज़रूर करें, करीब 45 से 60 दिन तक इसको करके देखें और फिर ज़रूर इस बात को नोटिस करें कि जो आपका ट्रीटमेंट चल रहा था उसमें आपको कितनी ज़्यादा प्रोग्रेस और देखने को मिलती है, कितने एडिशनल बेनिफिट्स आपको इसकी मदद से मिलते हैं। अगर आपको भी इससे कुछ फ़ायदा होता है, अगर आपको इससे बेनिफिट्स मिलते हैं तो हमसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें ताकि और लोगों को भी इससे मोटिवेशन मिल सके और और लोग भी इसको ट्राई करके इसका फ़ायदा हासिल कर सकें। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इसमें बताई गई जो ये टेक्निक थी इसको एक बार आप ट्राई करके ज़रूर देखेंगे और मुझे ये भी उम्मीद है कि इसको ट्राई करने से आपको भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिल जाएंगे। मैं डॉक्टर सलीम इसी के साथ आपसे विदा चाहता हूं, इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.